दोस्तों नमस्कार, आज फिर मैं आपके लिए एक नया कल्टीवेशन के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन लेके आया हूँ। देखिए मेरा चैनल को आप लोग सब्सक्राइब करेंगे तो इस तरह से वीडियो देखने को मिलेगा। ये देखिए, इसको Assam में काला Joha बोलते हैं, आप लोग वहाँ पे क्या बोलते हैं पता नहीं। देखिए इस चावल का जो रंग है ना, ये बिल्कुल काले रंग का है और ये बहुत ज़्यादा सुगंधित होता है। जब भी आप इसको खाओगे, जब परसोगे ना थाली पे, जब इसको कूट के रेडी हो जाएगा ये, तो आपको खाने में बहुत मज़ा आएगा और बहुत सुगंध है और ये ज़्यादा नहीं खाया जा सकता है। ये ओकेजनली यूज़ करते हैं और इसका खेती कम होता है। आप देख रहे हो, ये देखो मैं आपको दिखाने का कोशिश कर रहा हूँ। इसको काला Joha बोलते हैं, तो मैं चाहता हूँ दोस्तों आप भी देखो और आप भी सीखो। और आप लोग के वहाँ पे क्या बोलते हैं इसको, थोड़ा सा आप ए, कमेंट में लिख के बताना। इसलिए मैं इस वीडियो को बनाना बना रहा हूँ। मेरा पर्पस ये है कि मुझे पता चले कि बाहर क्या बोलते हैं Assam में। इसको थोड़ा सा जानकारी लेने का कोशिश करता हूँ, तो आप लोग देखिए। मैं भैया को पूछ रहा हूँ, ठीक है, काला Joha के बारे में क्या है। जो ये किसान है, ये लगभग इनका आधा खेती इनका ही है। और एक काला Joha का खेती क्या है, ये बहुत सुगंधित होता है, मुझे खाने को मिला, बहुत टेस्ट रहता है इसका। ये Assam में काफ़ी प्रसिद्ध है, शायद हम लोग को उधर जो बासमती वगैरह होता है उसकी तरह है। तो मैं भैया से पूछूंगा थोड़ा सा, आप भैया आप बताना इसका क्या है, क्या सिस्टम है, कैसा खेती होता है।
यह खेती फिर चाष करके वो धान फेंकना होगा। फेंक के जो वो गजाली मिलकर वो कुठिया होगा वो लगाना पड़ेगा। लगाने का बाद ये होता है, इसको बोलता है काला Joha Assam में।
हम्म, हम्म।
दूसरा जगह में क्या बोलता है नहीं जानता है, लेकिन वो खाने का बहुत मज़ा आता है।
तो इसका क्या प्रोसेस क्या है, मतलब आपको कैसा पहचान में आता है कि ये काला Joha है, इसका बीज कैसा मालूम होता है?
और
ये बीज ऐसा सब पूरा काला ही रहता है हमेशा,
ये बीज काला रहता है चावल तो।
चावल सफ़ेद रहेगा, जैसे नॉर्मल चावल है वैसा सफ़ेद रहेगा।
हाँ जी जी। हाँ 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 ये लेकिन बनाने का बाद भी वो सुगंध ही निकालेगा।
ओके ओके, और सुगंध रहेगा इसका।
हाँ जी।
हाँ साथियों देखिए, इसका बहुत ज़्यादा सुगंध रहेगा जो भैया बता रहे हैं।
वो वो चावल से अभी पुलाव खाता है।
ओके, पुलाव वगैरह जो बनता है, पुलाव, हाँ।
हम्म, पुलाव। हम्म, जी।
तो ये सब बिरयानी बिरयानी भी शायद इसी चावल से बनता है।
जी जी जी।
हाँ देखिए साथियों, ये बिरयानी वाली चावल है जो ये भैया बता रहे हैं, आपको देखने को मिल रहा है। ये किसान है, इस खेत के मालिक बोल सकते हैं आप, जो उपजाते हैं सबको खिलाते हैं। देखिए संसार में सबसे बड़ा किसान है, क्योंकि देखिए वही हमें खिलाता है हर एक चीज़। पैसा तो हम लोग नहीं खा सकते, मगर हमें पता चलता है कि इसके थ्रू ही हम लोग जीवित है। आज आपको देखने को मिल रहा है। देखिए मैंने एक प्रयास किया है आप लोगों को बताने के लिए, और काफ़ी सारे अलग-अलग किस्म के चावल के खे-, वो है, पेड़ है। देखिए इसको Ranjit बोलते हैं, गया बोलते हैं, अलग-अलग टाइप है, मगर मुझे ये थोड़ा सा यूनिक लगा देखने में, थोड़ा सा काला रंग का है। आपको मैं सामने से दिखा रहा हूँ, आपको देखो इसके टहनियाँ आप देख पा रहे हो, है ना, बिल्कुल काले रंग का है। देखिए बिल्कुल काले रंग का धान है।
ये काला Joha है, इसमें भी Joha में भी अलग अलग टाइप के रहते हैं, आपको अलग अलग टाइप का Joha मिलेगा। उसमें कौन Joha बोलते हैं वो थोड़ा सा आगे है। अभी मैं थोड़ा सा खेत घूमने आया हूँ, अच्छा लगता है, मौसम अच्छा है यहाँ पे Assam में। इस सीज़न में काफ़ी अच्छा रहता है, बारिश वगैरह नहीं रहता तो आप घूम सकते हो। कहीं भी देखेंगे पूरा सारा खेत हरा भरा रहता है, बहुत अच्छा मौसम रहता है। थोड़ा सा ठंड सा स्टार्ट हो गया है यहाँ पे, पहले तो बहुत ज़्यादा ठंड पड़ता था, अब थोड़ा थोड़ा ठंड स्टार्ट हो गया है। तो साथियों ये देखिए, ये दूसरा वाला ये पका हुआ धान है, चावल का पेड़ पका हुआ है ये देखिए। अब ये शायद अभी ये हरा से, अब देखिए उस साइड दिखाएंगे ना वो हरा है, ठीक है।
भरा गया।
थोड़ा सा जूम करके दिखाते हैं। ये देखिए, ये बीच बीच में जो धान है वो हरे पेड़ के हैं। आपको मैं दिखाता हूँ सामने जाके। ये देखिए, ये हरा वाला है, बिल्कुल हरा दिखेगा आपको। ये देखिए, ये सारे हरे हैं, है ना। तो ये ये पक गया है। अब ये धीरे से इसकी कटाई छटाई सब कुछ होगी। उसके बाद इसको फिर आजकल का तो ट्रैक्टर का सिस्टम है, आगे तो बैलगाड़ी से बैल से लिया जाता था, बैल से किया जाता था। तो ये शायद तीन महीने का खेती होता है जो चावल का खेती है, मेहनत आ, दो तीन महीने का और साल भर का खाना, अच्छी खेती मानी जाती है। और ये शायद पंजाब हरियाणा के साथ में उस साइड बहुत ज़्यादा होता है। तो आपको मैं Assam का थोड़ा सा एक Assam का एक छोटा सा डिस्ट्रिक्ट है, वहाँ से थोड़ा सा जानकारी देने की कोशिश कर रहा हूँ। तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस तरह का वीडियो देखिए और एंजॉय कीजिए लाइफ को, नेचर को एंजॉय कीजिए। सबसे बड़ी चीज़ नेचर है, देखिए सेव कीजिए ट्री को, पेड़ों को बचाने का कोशिश कीजिए और पेड़ लगाते जाइए। Thank you so much.